India vs England के तीसरे टेस्ट मैच की शुरुआत हुई और सबसे पहले Rohit Sharma ने टॉस जीतकर बल्लेबाजी करने का फैसला किया, लेकिन यहां पर तीसरे ही ओवर में हमें भारत की तरफ से यशस्वी जायसवाल का पहला विकेट गिरते हुए दिखा, जहां पर मार्क वुड की एक गेंद पर यशस्वी जायसवाल का थोड़ा सा बैट का एज लग जाता है और यशस्वी जायसवाल सिर्फ 10 रन बनाकर कैच आउट हो जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा इमोशनल होकर पवेलियन की तरफ लौट जाते हैं। लेकिन इसी के बाद में दोस्तों शुभमन गिल आते हैं और उनका भी विकेट पांचवें ही ओवर में गिर जाता है, जब मार्क वुड की एक और गेंद पर शुभमन गिल यहां पर एक लंबा शॉट लगाना चाहते थे, लेकिन लेंथ बॉल को वो समझ नहीं पाए और उन्होंने एक भी रन नहीं बनाया था और शून्य रन पर उन्हें पवेलियन की तरफ लौटना पड़ जाता है। और यहाँ पर Rohit Sharma काफ़ी ज़्यादा निराश होते हैं शुभमन गिल की परफॉर्मेंस को देखकर, क्योंकि यशस्वी के आउट हो जाने के बाद में सारी जिम्मेदारी शुभमन गिल के कंधों पर थी, लेकिन उन्होंने भी बहुत ही बड़ी गलती करते हुए यहाँ पर शून्य रन पर आउट हो गए। इसी के बाद दोस्तों क्या था, रजत पाटीदार का विकेट हमें दूसरे ओवर के बाद देखने को मिला, जब टॉम हार्टली की एक गेंद पर रजत पाटीदार के बैट का एज लग जाता है और पीछे खड़े बेन डकेट उन्हें काफ़ी आसानी से आउट कर देते हैं। और इसी के साथ रजत पाटीदार भी सिर्फ पांच रन बनाकर पवेलियन की तरफ लौट जाते हैं। रजत पाटीदार को पहली बार टीम इंडिया में शामिल किया गया था, लेकिन यहां पर पहले ही दिन पर सिर्फ पंद्रह गेंदें खेलकर वो पांच रन बनाकर आउट हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों इसी के बाद में आता है Rohit Sharma और यहाँ पर ravindra jadeja का तूफान। दोनों ही मिलकर शानदार तरीके से धुआंधार बैटिंग करनी शुरू कर देते हैं, क्योंकि यहाँ पर चौके छक्कों की बारिश होने लग जाती है और इंग्लैंड को समझ नहीं आता कि आखिरकार इन दोनों प्लेयर्स को आउट कैसे किया जाए, क्योंकि सबसे पहले Rohit Sharma अपनी हाफ सेंचुरी को पूरा करते हैं और इसी के बाद में ravindra jadeja भी अपनी हाफ सेंचुरी पूरी करते हैं। Rohit Sharma की ऐसी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी देखकर इंग्लैंड के गेंदबाज भी आश्चर्यचकित रह जाते हैं, क्योंकि उन्होंने अपनी पारी में करीब ग्यारह चौके और दो छक्के लगा दिए थे। वहीं ravindra jadeja भी पीछे नहीं थे, उन्होंने छह चौके और यहाँ पर चार छक्के लगा दिए थे। ravindra jadeja और Rohit Sharma की ये जोड़ी भारत को काफी आगे तक पहुंचाने वाली है, क्योंकि टी ब्रेक तक भारत का स्कोर एक सौ पचासी तक पहुंच जाता है तीन विकेट्स के नुकसान पर। तो अब देखना ये रहेगा कि Rohit Sharma और जडेजा की ये जोड़ी भारत को कितने अंकों तक आगे ले जा पाती है। तो दोस्तों ये था India vs England का 3rd test match का highlights. आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा।